Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study plus में। और आज आपके बीच में मैं लेके आया हूँ यहाँ पर उत्तराखंड MCQ सीरीज पार्ट 11, जिसमें हम बात करने वाले हैं 50 प्रश्नों के बारे में। इससे पहले 10 पार्ट अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ आपको लिंक मिलेंगे, वहाँ से आप उन्हें देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। ठीक है, तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और आपको अपने दोस्तों से भी करवाना है और उन्हें यह वीडियो जरूर भेजना। ठीक है, तो चलिए पहला प्रश्न है, देहरादून को रेलवे से कब जोड़ा गया? देहरादून को रेलवे से कब जोड़ा गया? सन 1900 में, सन 1901 में, 1902 में, 1905। तो देहरादून को रेलवे से कब जोड़ा गया? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, कब जोड़ा गया? सन 1900 में। ठीक है, अगला है, ग्लोगी परियोजना कब शुरू की गई? 24 मई 1907, 24 मई 1908, 24 मई 1909 या इनमें से कोई नहीं। ग्लोगी परियोजना को शुरू किया गया था 24 मई सन 1909 में। अगला है, किसोबाद परियोजना टोंस नदी पर जो स्थित है वह कितने मेगावाट की है? 400 मेगावाट, 500 मेगावाट, 600 मेगावाट या 1000 मेगावाट। कितने की है? जो किसोबाद परियोजना टोंस नदी पर है कितने मेगावाट की है? इसका सही आंसर हो जाएगा 600 मेगावाट। अगला प्रश्न है, लखवाड़ बांध की ऊंचाई कितनी है? 204 मीटर, 190, 195 मीटर या 196 मीटर। लखवाड़ बांध की ऊंचाई कितने है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा लखवाड़ बांध की जो ऊंचाई है वह 204 मीटर है। कितनी है? 204 मीटर। अगला प्रश्न, किसों बांध की ऊंचाई कितनी है? जो ठीक है, किसों बांध टोंस नदी पर है, मैंने आपको पहले बताया था अभी ऊपर, इसकी मैंने आपको बताया कितने मेगावाट की है। अब बात करें किसों बांध की ऊंचाई कितनी है, एक दो सौ तीस, दो सौ छत्तीस, दो सौ छब्बीस मीटर या दो सौ सैंतीस मीटर। तो किसों बांध की जो ऊंचाई है यह है 236 मीटर। अगला है 456 प्रश्न, डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन लेबोरेटरी यानी कि डील की स्थापना कब हुई थी? देहरादून में। ठीक है, डील की स्थापना कब हुई थी? 2006, 2007, 2010 या 2000, ठीक है, या सन 2011। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, सन 2007। तो डील की स्थापना कब हुई थी? सन 2007 में। अगला है, उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? 2005, 2006, 2007, 2009। तकनीकी विश्वविद्यालय की स्थापना जो की गई है यह की गई है 257 का ए सन 2005। अगला प्रश्न है दो सौ अट्ठावन, दून में आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? 2008, 2009, 2010 या 2012? तो दून में आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है सन 2009 में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड भाषा संस्थान की स्थापना कब की गई? सन चौबीस फरवरी सन 2009, चौबीस फरवरी सन 2010, चौबीस फरवरी सन 2011 या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तराखंड भाषा संस्थान की स्थापना देहरादून में जो हुई है, इसकी स्थापना की गई थी 24 फरवरी सन 2010 में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड हिंदी अकादमी की स्थापना देहरादून में कब की गई? उत्तराखंड हिंदी अकादमी की स्थापना देहरादून में कब की गई? 2008, 2009, 2010 या 2011? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो उत्तराखंड में जो हिंदी अकादमी है इसकी स्थापना की गई थी सन 2009 में। ठीक है, इसका बी आंसर सही है। अगला प्रश्न है, पर्वतजन, युगवाणी व उत्तराखंड दर्शन पत्रिकाओं का प्रकाशन कहाँ से होता है? देहरादून, नैनीताल, पौड़ी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? पर्वतजन और युगवाणी, तो इनका प्रकाशन होता है देहरादून से। ठीक है, अगला है, देहरादून वन संग्रहालय की स्थापना कब हुई? सन उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ सोलह। देहरादून वन संग्रहालय की स्थापना जो की गई है यह की गई है सन 1914 में। ठीक है, अगला है, खेल अकादमी की स्थापना देहरादून में कब हुई? राज्य खेल अकादमी। ठीक है, तो राज्य खेल अकादमी की स्थापना कब हुई? सन 2000, 2001, 2003 या 2011। राज्य खेल अकादमी की स्थापना जो की गई है यह की गई है सन 2001। अगला प्रश्न, देहरादून में साइबर ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना कब हुई? देहरादून में साइबर ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना कब हुई? 2010, 2014, 2016, 2018। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सन 2016। अगला है, लखवाड़ बांध परियोजना कितने मेगावाट की है? चार सौ पैंसठ, तीन सौ मेगावाट, चार सौ मेगावाट, छः सौ मेगावाट या एक हज़ार मेगावाट। लखवाड़ बांध जो है यमुना नदी पर बना हुआ है और इसकी जो इस परियोजना का जो विद्युत क्षमता है वह कितनी है? इसकी हो जाएगी अभी 300 मेगावाट की। अगला है चार सौ छियासठ, देहरादून को इको सेंसिटिव जोन में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ चौरानबे, उन्नीस सौ पचानबे, उन्नीस सौ छियानबे या इनमें से कोई नहीं। देहरादून को इको सेंसिटिव जोन में जो शामिल किया गया था यह किया गया था सन उन्नीस सौ छियानबे में। ठीक है, अगला है चार सौ सड़सठ, उत्तराखंड जल विद्युत निगम की स्थापना देहरादून में कब की गई? एक अप्रैल 2000, एक अप्रैल 2001, एक अप्रैल 2004 या 9 नवंबर सन 2000। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक अप्रैल सन 2001, जल विद्युत निगम। अगला है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की स्थापना कब की गई?
17 सितंबर 2004, 17 सितंबर 2005, 17 सितंबर 2016 या 17 सितंबर 2017, दो हज़ार, सॉरी, 17 सितंबर 2014, 2015, 2016, 2017, ठीक है। तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, 17 सितंबर सन 2014 में यूके ट्रिपल एस सी की स्थापना की गई थी। अगला है 469, लाल बहादुर शास्त्री, जिसको हम एल बी एकेडमी कहते हैं, लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी की स्थापना मसूरी में कब की गई? 1 सितंबर 1988, 1989, 1959 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 169 का सी, 1 सितंबर सन उन्नीस सौ उनसठ को। अगला प्रश्न है, ओएनजीसी की स्थापना देहरादून में कब की गई? उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन या उन्नीस सौ सत्तावन। तो ओएनजीसी यानी कि ऑयल नेचुरल गैस कॉरपोरेशन, ठीक है, oil and natural gas corporation की स्थापना देहरादून में कब की गई? ये की गई है सन 1956 में। अगला है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम यानी कि आईआईओपी की स्थापना देहरादून में कब की गई? 2001, 2002, 2004, 2003। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, सन 2003। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है Wadia institute of Himalayan geology की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ या इनमें से कोई नहीं। Wadia institute of Himalayan geology की स्थापना जो की गई है वो है 1968, ठीक है, 1968। अगला है 473, भारतीय खान ब्यूरो की स्थापना किस जिले में की गई है? रुड़की, देहरादून, नैनीताल या पिथौरागढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा देहरादून में भारतीय खान ब्यूरो की स्थापना की गई। अगला है भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान यानी कि Indian institute of remote sensing, कई बार इंग्लिश वर्जन भी इसका पूछा जाता है, हिंदी में आपको नहीं देगा, रिमोट सेंसिंग करके आता है, ठीक है। तो रिमोट सेंसिंग जो है यानी कि भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान की स्थापना देहरादून में कब की गई? उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, सन 1966। तो 1966 में आईआईआरएस की स्थापना देहरादून में की गई। अगला है राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया? राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया? 3 अक्टूबर 2004, 3 अक्टूबर 2005, 4 अक्टूबर 2005 या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा 475 का वो हो जाएगा बी, 3 अक्टूबर सन 2005 में राज्य सूचना आयोग का गठन किया गया। अगला है 476, उत्तराखंड में मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब की गई? 3 मई 2013, तेरह, तेरह मई दो हज़ार तेरह, तेरह मई दो हज़ार चौदह, तेरह मई दो हज़ार पंद्रह या तेरह मई दो हज़ार सोलह। तो इसका सही आंसर जो होगा चार सौ छिहत्तर का ये हो जाएगा ए, तेरह मई सन दो हज़ार तेरह। अगला है कासरो ताल किस जिले में स्थित है? ठीक है, देहरादून, चंपावत, चमोली या पौड़ी। कासरो ताल जो है यह स्थित है देहरादून में, ठीक है।
अगला प्रश्न जो हो जाएगा, अगला प्रश्न है चार सौ अठहत्तर, सहस्त्रताल किस जिले में स्थित है? चमोली, चंपावत, देहरादून या टिहरी? सहस्त्रताल जो है यह स्थित है देहरादून में, ठीक है। अगला प्रश्न है चार सौ उनासी, यूके स्टेट यानी कि Uttarakhand state organic organic certification agency की स्थापना कब की गई? 2004, 2005, 2006, 2007। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा सन 2006। अगला प्रश्न है महादेवी कन्या पाठशाला की स्थापना कब की गई? 1901, 1902, 1903, 1904। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सन 1902। अगला प्रश्न है टाइगर फॉल की ऊंचाई कितनी है? चार सौ इक्यासी है। टाइगर फॉल की ऊंचाई कितनी है? 30 मीटर, 50 मीटर, 60 मीटर या 70 मीटर। तो टाइगर फॉल की जो ऊंचाई है वो हो जाएगी 50 मीटर, ठीक है, चकराता में है देहरादून में। अगला है चार सौ बयासी नंबर, क्वानू मेला कहाँ लगता है? चकराता, लाखामंडल, रवाई, जौनपुर। तो क्वानू मेला जो लगता है ये लगता है चकराता में। अगला प्रश्न है रामताल गार्डन किस जिले में स्थित है? उत्तरकाशी, देहरादून, चमोली या रुद्रप्रयाग। रामताल गार्डन जो स्थित है चार सौ तिरासी, इसका सही आंसर हो जाएगा देहरादून। अगला प्रश्न है चार सौ चौरासी, धाद समाचार पत्र का संपादन 2001 से किसने किया? एनपी नवानी, लोकेश नवानी या विशंभर दत्त चंदोला या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, लोकेश नवानी ने धाद समाचार पत्र का संपादन किया था 2001 से। अगला प्रश्न है कैराना पहाड़ी किस जिले में स्थित है? देहरादून, नैनीताल, चमोली या पिथौरागढ़। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, देहरादून। अगला है देहरादून में तार सेवा कब प्रारंभ की गई? सन अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ छियासठ, अठारह सौ सड़सठ या अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ नब्बे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, सन अठारह सौ पैंसठ। अगला है आसन बैराज की स्थापना कब की गई? आसन बैराज यमुना नदी के किनारे देहरादून पे, तो उसकी स्थापना कब हुई? सन उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ या उन्नीस सौ उनहत्तर। तो ये प्रश्न पूछा गया है एक बार पेपर में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ छियासठ। अगला है देववन पठार किस जिले में स्थित है? देववन पठार किस जिले में स्थित है? A Dehradun, B Chamoli, C Nainital या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए देहरादून। देववन पठार कहाँ है? देहरादून। अगला प्रश्न जो हो जाएगा फोर एटी नाइन, दो हज़ार सोलह में टाइगर रिजर्व में शामिल होने वाला दूसरा राष्ट्रीय उद्यान कौन है? कार्बेट पार्क, राजाजी, गोविंद राष्ट्रीय पार्क या अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य। तो फोर एट नाइन का सही आंसर हो जाएगा B Rajaji. Rajaji national park जो है वह टाइगर रिजर्व में शामिल होने वाला दूसरा राष्ट्रीय उद्यान बना है, पहला कार्बेट पार्क है। अगला है चार सौ नब्बे, चंद्रबदनी मंदिर किस जिले में स्थित है? चमोली, रुद्रप्रयाग, देहरादून या चंपावत। चंद्रबदनी मंदिर कहाँ स्थित है? देहरादून में।
अगला प्रश्न है, पिटकुल की स्थापना कब की गई? ठीक है, 1 मई 2014, 1 जून 2000, 1 जून 2001 या 1 जून 2004। तो पिटकुल की स्थापना की गई थी सन 2004 में 1 जून को, ठीक है, 1 जून 2004। अगला है, मसूरी लाइब्रेरी की स्थापना कब की गई? पहला है 1842, 1843, 1844 या 1895। मसूरी लाइब्रेरी की स्थापना कब की गई? ये पेपर में आ चुका है सन 1843। अगला है 493, दुग्धताल किस जिले में स्थित है? पिथौरागढ़, टिहरी, पौड़ी या चमोली। दुग्धताल जो स्थित है यह स्थित है कहाँ? पौड़ी में, ठीक है, दूधातोली पर्वत श्रेणी में स्थित है दुग्धताल। अगला है 494, सोना नदी वन्यजीव विहार की स्थापना कब हुई? सन उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नवासी या सन 2012। तो सोना नदी वन्यजीव अभ्यारण्य या सोना नदी विहार की हम बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? सन 1987 में। अगला प्रश्न सन 495, राठी नामक जनजाति किस जिले में रहती है? टिहरी, पौड़ी, देहरादून या यूएस नगर। राठी नामक जनजाति जो है यह रहती है पौड़ी में, ठीक है। अगला है कालागढ़ बांध पश्चिमी रामगंगा पर जो स्थित है उसकी ऊंचाई कितनी है? 120 मीटर, 126 मीटर, 136 मीटर, 140 मीटर। कालागढ़ बांध जो है इसकी ऊंचाई है 126 मीटर, ठीक है। इसको रामगंगा बांध भी कहते हैं। पश्चिमी रामगंगा पौड़ी में स्थित है। अगला है 497, Garhwal motor owners union, Garhwal motors owners union की स्थापना कोटद्वार में कब की गई? उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ इकचालीस, उन्नीस सौ अट्ठावन या उन्नीस सौ छियासठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सन 1941। अगला प्रश्न है 498, वीरचंद सिंह गढ़वाली का मुकदमा किसने लड़ा? नेहरू ने, पंडित नेहरू ने, गोविंद बल्लभ पंत ने, हरगोविंद पंत ने या बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने? तो वीरचंद सिंह गढ़वाली पर जो मुकदमा चला था, है ना, आपको पता है कि जो पेशावर कांड हुआ इसका जो मुकदमा लड़ा वो लड़ा बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने, ठीक है। तो मुकुंदी लाल ने उनका आ, आ, लड़ा था, हालांकि यह जीत नहीं पाए। अगला प्रश्न हो जाएगा, हर्षवंती बिष्ट ने नंदा देवी का आरोहण किस वर्ष किया? सन 1980, 1981, 1985, 1986। तो हर्षवंती बिष्ट ने नंदा देवी का सफल आरोहण जो किया था वो सन 1981 में किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, हर्षवंती बिष्ट को सीसीआई ग्रीन अवार्ड कब दिया गया? सीसीआई ग्रीन अवार्ड हर्षवंती बिष्ट को कब दिया गया? सन 2001, सन 2010, 2011, सन 2016। तो हर्षवंती बिष्ट को सीसीआई अवार्ड दिया गया है सन 2010 में। तो दोस्तों यह थे आज के फिफ्टी प्रश्न के एमसीक्यू। वीडियो कैसी लगी और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ठीक है। तो एक शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। हाँ, और अगर आपको कोई प्रश्न में गलती लगती है, कोई भी प्रश्न आपको गलत लगता है तो बिना झिझक आप उसको कमेंट कीजिए। प्रश्न गलत है उसका आप मुझे ठीक है प्रमाण भी दे सकते हैं कि इस बुक में दिया हुआ है, तो मैं ज़रूर उसको सुधार करूँगा।